नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम रिव्यू करेंगे वूट सिलेक्ट में आई हुई एक नई वेब सीरीज़ जिसका नाम है रंजिश ही सही। और इस पर्टिकुलर वेब सीरीज़ आप जानते हो इस मेड बाय महेश भट्ट, और जो आप डायरेक्टली तो अपना बायोपिक तो उनका बोल नहीं सकते हो, लेकिन inspired by his own life. तो महेश भट्ट देखिए बॉलीवुड में ऐसे एक डायरेक्टर है जो कमर्शियल मूवी के साथ साथ बहुत सारे ऐसे भी मूवी वो बनाए जो क्रिटिकली और आप बोल सकते हो मास दोनों ऑडियंस ने ही बहुत ज़्यादा पसंद की है। तो उनकी जो लाइफ है और उनकी लाइफ की जो सबसे बड़ी जो आप बोल सकते हो गॉसिप है, जो उनका रिलेशन परवीन बाबी जो एक फेमस एक्ट्रेस हुआ करती थी उस समय सत्तर के दशक में, उनके साथ जो रिलेशन का जो अगुवाई या फिर बोल सकते हो जो सच है, उसी को पर्दे में उतारा गया है एक वेब सीरीज़ के फॉर्मेट में। देखिए रंजिश ही सही, रंजिश शब्द का अर्थ तो आपको पता ही है कि एक बोलते बोल सकते हो कि मनमुटाव, कि एक दूसरे के ऊपर उनके ऊपर अनहैप्पी हो जाना। तो मेहदी हसन का ये जो एक फेमस जो गज़ल है उसकी लाइन रंजिश ही सही बेसिकली ये डिकोड करता है या फिर आप बोल सकते हो ये दर्शाता है कि जो वेब सीरीज़ जो बनाई गई है वहाँ पे एक जो एक आपस से जो है उनमें मनमुटाव है, दोनों में आपस में कोई बैर नहीं है, दोनों दोनों को प्यार तो करते हैं लेकिन वो कभी मिल नहीं पाते हैं। तो थीमेटिकली बहुत बढ़िया आप बोल सकते हो इसका जो नाम है वो दिया गया है। और एक चीज़ बहुत मुझे अच्छा लगा कि इसका जो स्क्रीन प्ले है, देखिए पुष्पदीप भरद्वाज बहुत दिन से महेश भट्ट के कैंप में वो काम कर रहे हैं। सड़क का जो टू जो आया था उसका भी उन्होंने स्क्रिप्ट लिखा था, हालांकि वो बहुत ही घटिया स्क्रिप्ट था, लेकिन उन्होंने इससे पहले जलेबी जो बनाया था, जो एक बंगाली फिल्म का रीमेक भी था, तो उसका भी स्क्रिप्ट उन्होंने ही बनाया था। लेकिन इस बार जो स्क्रिप्ट उन्होंने बनाया है वो काफ़ी बढ़िया है। तो ये पर्टिकुलर सीरीज़ के अंदर में दोस्तों आपको जो सबसे ज़्यादा पसंद आएगा ये जो दो जोड़ी है, जो बेसिकली आप जानते हो कि इन दोनों का मिलाप तो हुआ नहीं था प्रैक्टिकल लाइफ में, तो उनको बहुत अच्छा तरीके से यहाँ पे रिप्रेजेंट की गई है। आप बोल सकते हो परवीन बाबी के परवीन बाबी के ये ये एक ट्रिब्यूट दिया गया है महेश भट्ट की तरफ से, जहाँ पे उनकी लाइफ का जो 360 डिग्री जो डायमेंशन है उसको बहुत खास तरीके से दिखाया गया है। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस वाइज मैं अगर जा, जाऊँ तो देखिए ताहिर वासिन, Tahir Raj Bhasin जो बेसिकली महेश भट्ट की कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं वो बहुत ही लाजवाब उन्होंने काम किया है। उनकी वाइफ के किरदार में जो प्ले कर रहे हैं Amrita Puri, वो भी बहुत ही बढ़िया काम किया है। साथ ही में परवीन बाबी के कैरेक्टर में साउथ की एक्ट्रेस Amala Paul, बहुत ही कमाल का उन्होंने काम किया है। सच बोले तो इस पर्टिकुलर सीरीज़ में आप उनको पूरा सीरीज़ में वो आपको हुक करके रखेगी। साथ ही में यहाँ पे जो महेश जी का यहाँ पे नाम दिया गया है शंकर, तो शंकर का जो माँ का कैरेक्टर है वो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं Zarina Wahab, वो भी बहुत ही बढ़िया उन्होंने काम किया है। और यहाँ पे आपको छोटा एक बच्चे किरदार भी देखेगा जो बेसिकली पूजा भट्ट का इंस्पिरेशंस है, तो वहाँ पर अंजलि बताया जा रहा है। उनका भाई जो है मुकेश भट्ट, उनका भी किरदार है। तो ये बहुत सारे किरदार और भी इसमें शामिल होंगे। और इंडस्ट्री के बहुत बड़े बड़े कलाकार जो है उस समय में, मान लीजिए परवीन बाबी के जो एक्स बॉयफ्रेंड हुआ करते थे कबीर बेदी, या फिर ऐसे बहुत सारे किरदार जो है आपको यहाँ पे उनको देखने के लिए मिलेगा। अमिताभ बच्चन का भी एक छोटा सा झलक यहाँ पे है। दोस्तों आ, मैं अगर बात करूँ सीरीज़ की तो देखिए सीरीज़ का सबसे पॉजिटिव जो लगा कि वो सेवेंटीज़ का जो पीरियड है वो पीरियड को बहुत बढ़िया तरीके से रिक्रिएट की गई है। तो ये जो पीरियड है आपको कहीं पे देख के वो लगेगा नहीं कि ये फेक है, आज के दिन में बनाया गया है। कोई जो होता है ना बहुत ज़्यादा रंगीला कपड़ा, मान लीजिए बुटीक प्रिंटेड कपड़े या फिर ऐसे फ्लोरल कपड़े पहना के आपको सेवेंटीज़ वाला फील देना, वो चीज़ यहाँ पे है ही नहीं। तो इसको बहुत ही शॉर्ट एंड सिंपल रखा गया है और आपको देख के लगेगा ये शायद सत्तर की मूवी मैं देख रहा हूँ। तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे। साथ ही में जो मैं कहूँगा कि इसका जो आ, कभी भी ओवर द टॉप नहीं गया, क्योंकि ये एक फिल्मी गॉसिप के ऊपर, एक रियल लाइफ कैरेक्टर के ऊपर बनाया हुआ है, लेकिन उसको एस्टेब्लिश करने के लिए बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट नहीं किया गया है। बहुत ही सिंपल रखा गया और बहुत ही नॉर्मल सा आम जिंदगी दिखाया गया है। एक फ्लॉप डायरेक्टर जिसका चार फिल्में जो है वो पिट चुकी है बॉक्स ऑफिस में, एक ऐसी एक्ट्रेस जिसका एकदम पिक में रहते रहते उनका जो है डिग्रोथ चालू हो गया था, उनका बीमारी हो गया उनको, तो वो जो चीज़ें हैं ना, वो फेजेस है, बहुत अच्छा तरीके से यहाँ पे दिखाया गया है। अब बात करते हैं, देखिए यहाँ पे अगर मैं कहूँ कि इसका जो नरेशन का जो स्टाइल है जो यहाँ पे ली गई है वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। सिर्फ एकदम धड़ाक से एक फ्लैशबैक में ना जाके हर एपिसोड में एक बार फ्लैशबैक में जाके फिर प्रेजेंट टाइम में आके फिर फ्लैशबैक में जाके, इस तरीके से एक कम्प्लेक्स सा नरेशन स्टाइल है, लेकिन वो आपको समझने में एकदम मुश्किल नहीं होगी, वो काफ़ी आपको अच्छा लगेगा। बैकग्राउंड स्कोर अच्छे है। एक छोटा सा मोमेंट है जहाँ पे आ, मतलब यहाँ पे आ, अमला जो कैरेक्टर प्ले कर रही है उस आ, मतलब परवीन बाबी का, तो उसके घर में जाने के बाद एक गज़ल जो है वो गज़ल एक टेप रिकॉर्डर में चलाया जाता है, तो वो वाला सीक्वेंस, या फिर मान लीजिए एकदम आखिर में जाके एक बैकग्राउंड में एक गाना है वो वाला सीक्वेंस, तो म्यूज़िक काफ़ी इमोशनल म्यूज़िक इसमें यूज़ किया गया है। तो उस हिसाब से जो है ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। अब जो एक बात जो मन में जो जो चिंता आप बोल सकते हो वो हो रही है कि कहीं ये जाके अपना जो है अपना खुद का जो छवि है वो छवि साफ करने की कोशिश तो नहीं है, क्योंकि देखिए इन दिनों में महेश भट्ट जो है वो काफ़ी विवादों से घिरे रहे, स्पेशली सुशांत सिंह राजपूत का जो इंसिडेंट बना उसके बाद उनको लेके बहुत विवाद हुआ, रिया चक्रवर्ती के लेके एक विवादों में वो फंसे हुए थे। तो क्या ऐसा नहीं है कि आखिर में ये वेब सीरीज़ बनाया गया वो अप, अपना जो है सेल्फ क्लैरिफिकेशन देने के लिए। तो वो एक चिंता जो है मुझे खाई जा रही है। Otherwise the making wise, the content wise Ranjish Hi Sahi बहुत ही एक अच्छा वेब सीरीज़ है, बहुत ही अच्छा एक इमोशनल ड्रामा है जो आप डेफिनेटली परिवार के साथ भी एंजॉय कर सकते हो। तो दोस्तों यही था मेरा रंजिश ही सही का रिव्यू। अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।